Welcome to RSP world. ज्योतिष, आध्यात्म, vastu, feng shui, colour and stone therapy की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, कमेंट में अपनी बात जरूर लिखें। Thank you.
तो दोस्तों, इस वीडियो में आप जानेंगे आयु गणना, ग्रहों की रश्मियां एवं ग्रहों के द्वारा आयु निर्धारण का। तो देखिए, ये लाइन जो है ये आपको थोड़ी सी मुश्किल लग रही होगी समझने में कि ये आयु गणना और ग्रहों के द्वारा आयु निर्धारण ये क्या चीज़ है। तो मैं आपको बताता हूँ आसानी से पहले, फिर आगे बढ़ेंगे। आयु गणना में ग्रहों की रश्मियाँ, ये मैंने यहाँ पे पहले एक लाइन लिखी हुई है, ठीक है। पहले इसका मतलब समझिए आप। आयु गणना यानी कि एज काउंटिंग, उम्र को गिनना, उसमें ग्रहों की रश्मियां। अब आपको ये मतलब समझ में आ जाएगा, यानी कि जो ग्रहों की आयु है उसके अनुसार उनकी रश्मियां यानी कि ऊर्जा, पावर, उनमें से निकलने वाली किरणें। तो अब आपको लगेगा कि आप सोचेंगे कि ग्रहों की भी आयु होती है। जी हाँ, बिल्कुल होती है। तो ग्रहों की आयु होती है, हजारों हजारों साल की आयु होती है और उनमें से निकलने वाली रश्मियों की भी गणना होती है, किरणों की भी गणना गणना होती है, ऊर्जाओं की गणना होती है जो हमारे शरीर को मिलती है। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है कि आयु गणना में ग्रहों की रश्मियां कितने साल तक उसकी रश्मियां निकलेगी, ऐसी आयु की गणना की हमने। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा है एवं ग्रहों के द्वारा आयु निर्धारण। अब देखिए, अब ग्रहों के द्वारा आयु निर्धारण, तो किसका आयु निर्धारण? जातक का, व्यक्ति का, यानी कि आपका, जिसकी कुंडली है उसका, उसका आयु निर्धारण। तो बिल्कुल हम ग्रहों के द्वारा किसी की आयु जान सकते हैं, उसकी आयु का निर्धारण भी कर सकते हैं बहुत सारी परिस्थितियों में। जब कुंडली बिल्कुल क्लियर आती है कभी-कभी कि जा ना ज़्यादा राजयोग, राजयोग है, ना ज़्यादा दोष है, तो और राजयोग ज़्यादा है, तो वहाँ पे हम आयु का निर्धारण भी ग्रहों के द्वारा कर सकते हैं। अब जैसे कि एक डिग्री वाला पार्ट मैंने आपको पहले समझाया था, वो पार्ट आपने समझा होगा, तो उससे हमको क्या पता चलता है, ग्रहों की डिग्री से क्या पता चलता है कि ग्रह की डिग्री से उसकी शक्ति पता चलती है कि वो कितने प्रतिशत शक्ति देने वाला ग्रह है, सीधी सी चीज है। तो उसी तरह से यहाँ पे हम ग्रहों के द्वारा आयु निर्धारण करेंगे, तो उसमें जैसे कि हमको जो डिग्री है वो सपोर्ट करती है, तो यहाँ पे हमें कुछ और भी चीज होना चाहिए ना सपोर्ट करने के लिए, जो पता सके, बता सके कि आयु निर्धारण करने के लिए पैरामीटर क्या है, ग्राफ क्या है, एक फॉर्मेट होना चाहिए, फॉर्मेट क्या है, किस तरीके से हम आयु निर्धारण करेंगे। तो देखिए, आयु निर्धारण ऐसे होगी कि जितनी आ, आपके सूर्य की आयु है, सूर्य ग्रह की, उतनी ही व्यक्ति की आयु का निर्धारण होगा। वो मैं आपको समझाता हूं कैसे होगा। देखिए, सबसे पहले मैंने यहां पे लिखा है सूर्यदेव। सूर्यदेव के ठीक सामने लिखा है पांच साल और पांच साल के बाद लिखा है पचास साल। पहले इसी इसलिए इसको समझिए। देखिए, ये जो पहली लाइन है, यहाँ पे मैंने नवग्रह के नाम लिख दिए, सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, राहु और केतु। जस्ट बाद वाली लाइन में मैंने लिखा है, ये जो पांच साल इक्कीस साल ये जो लिखा है, ये रश्मियां हैं, रश्मियों की आयु गणना है। और इसके ठीक सामने आप यहाँ देख रहे हैं पचास साल, सत्तर साल, दस साल, ये ग्रहों के द्वारा किसी व्यक्ति जातक की आयु निर्धारण का समय है, साल, वर्ष है। तो मैं पहले ये क्लियर कर देता हूं आपको, एक बार पढ़ के आपको दिख तो दिख तो रहा ही होगा क्लियरली स्क्रीन पे। तो देखिए, सूर्य की जो रश्मियों की गणना है वो होती है पांच साल की। उसके बाद अब एक चीज आप समझिए, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे बहुत बुरे तरीके से, और ये वीडियो तो आप समझ ही नहीं पाएंगे और इस वीडियो को आप डिसलाइक करेंगे। आ, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, सूर्य की मैं ये नहीं कहना चाह रहा हूं कि सूर्य की रश्मियां किरणें पांच साल की हैं, उसके बाद सूर्य बुझ जाएगा या बंद हो जाएगा। ये तो पॉसिबल ही नहीं। सूर्य तो कई सालों से हमें ऊर्जा दे रहा है, कई सालों से हमें शक्ति दे रहा है, आज तक वो कभी बुझा ही नहीं, बंद ही नहीं हुआ है, तो अभी ये कैसे हो सकता है? तो मैं सूर्य की नहीं बोल रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि सूर्य ग्रह के द्वारा आपकी कुंडली में कितने साल वो अपनी रश्मियां या किरणें या ऊर्जा प्रदान करेगा, और वो कैसे देखेंगे, सूर्य हमारी कुंडली में शुभ है या अशुभ है, उस स्थिति में स्थिति में उसे देखना पड़ेगा। अब आपको समझ में आया? नहीं तो आप कहेंगे कि सूर्य पांच साल देता है तो पांच साल से तो कई ज्यादा हमारा जीवन बीत चुका है और आज तक तो हमने सूर्य को अभी डूबा हुआ ही नहीं देखा है, या फिर आप कह रहे हैं कि रश्मियां नहीं है उसकी पांच साल के बाद तो फिर तो सूर्य उगना ही नहीं चाहिए, उदय ही नहीं होना चाहिए। तो ऐसा कैसे? ऐसा सूर्य के साथ नहीं, आपके साथ होगा आपकी कुंडली में। अब आपको समझ आएगा क्लियर। ये पॉइंट समझाना जरूरी था, नहीं तो आप कंफ्यूज होते रहते। तो रश्मियां किसके लिए है? आपके लिए। और आयु निर्धारण किसका? आपका, जिसकी कुंडली है उसका। आगे बढ़ते हैं। तो यहां पे मैंने लिखा है सूर्य, सूर्य की रश्मियां पांच साल रहेंगी आपकी कुंडली में। अगर शुभ, अगर सूर्य उस स्थिति में है, शुभ स्थिति में है, तो पांच साल वो अपनी एनर्जी आपको देगा। उसके ठीक साल बाद मैंने यहां लिखा है पचास साल, ठीक है। अब इसको मैं आपको बाद में समझाता हूं, पहले ये चार्ट क्लियर कर देता हूं। चंद्रमा 21 साल वो रश्मियां देता है अपनी किसी जातक को उसकी कुंडली में, और आयु कितने साल की देता है? सत्तर साल। ये देखिए यहां पे मैंने एक सही शब्द यूज कर दिया, अब आपको बिल्कुल सही समझ आ जाएगा कि कोई ग्रह कितने साल अपनी रश्मियां देगा, अपनी किरणें देगा, ऊर्जा देगा, और कितने साल की वो आ, किसी व्यक्ति को उम्र दे सकता है, अगर वो कुंडली में शुभ हुआ तो। अदरवाइज अशुभ हुआ तो कितने साल की उम्र ले भी सकता है, ठीक है। अब जरूरी नहीं है कि यहाँ मैंने लिखा सत्तर साल, तो देखिए बहुत से व्यक्तियों को तो सत्तर साल के अंदर ही डेथ हो जाती है, तो वो तो फिर मतलब सत्तर साल चंद्र ने अगर दी है उनको उम्र, तो या तो वो सत्तर साल जी लेंगे या फिर सत्तर साल अशुभ है चंद्रमा तो सत्तर साल के पहले वो उनकी डेथ हो जाती है, मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। तो कुंडली में ऐसा जरूरी नहीं है कि सिर्फ चंद्रमा के कारण ही ऐसा होगा, हमारे आठ ग्रह और है उन्हें भी देखना पड़ता है। पता चल रहा है एक मारने वाला एक ग्रह है तो एक बचाने वाला ग्रह भी कुंडली में बिल्कुल अवश्य होता है। आपको वो देखना परखना पड़ता है ज्योतिष सीखने के बाद कि कौन सा ग्रह आपकी उम्र को बढ़ा रहा है और कौन सा ग्रह आपकी उम्र को घटा रहा है, ठीक है। अब आगे चलिए, मंगल, मंगल सात साल अपनी रश्मियां देते हैं और उम्र कितनी देते हैं, दस साल की। उसके बाद बुध नौ साल अपनी रश्मियां देते हैं, उम्र देते हैं बीस साल की। गुरु, गुरु दस साल अपनी रश्मियां देते हैं, उम्र देते हैं तीस साल की। शुक्र सोलह साल अपनी रश्मियां, किरणें, ऊर्जा प्रदान करते हैं, सात साल की उम्र देते हैं। शनि, शनि का देखिए बहुत ही अच्छा मामला है, चार साल तो ये अपनी रश्मियां देते हैं, लेकिन उम्र सबसे ज्यादा सौ साल की उम्र देने वाला ग्रह शनि होता है। कारण सीधा सा है, मैं मेरी पहले वीडियोस में भी बता चुका हूं, आपको अब समझ में आने लगा होगा। शनि बहुत ही धीरे चलने वाला ग्रह है हमारे सौर मंडल में, धीरे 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 करके आगे बढ़ते हैं, इसलिए साढ़े साती का लंबे समय इनका होता है। अंतर्दशा भी इनकी लंबी होती है, महादशा भी लंबी होती है। और किसी व्यक्ति के अच्छे होते हैं, शुभ होते हैं उनकी कुंडली में, तो उनको तेज तर्रार। अब देखिए जितने ये जितने स्लो हैं या जितने इनको ढीले ग्रह मान लें, ऐसा हम कह सकते हैं, तो उतना ही अगर कोई कुंडली में, किसी की कुंडली में शुभ है तो उतना ही अपोजिट कर देते हैं, बिल्कुल उल्टा कर देते हैं। इनका जादू होता है बिल्कुल उल्टा करने का, तो उल्टा करके उसको उतना ही तेज कर देंगे। मान के चलिए सौ परसेंट अगर स्लो हैं तो शुभ हुए तो सौ परसेंट ही यहाँ पे उसको तेज कर देंगे, फास्ट कर देंगे उस जातक को। अदरवाइज अशुभ हैं तो सौ परसेंट ही उसे आलसी बना के रखेंगे, काम में मन नहीं लगेगा, मन भटकेगा और आलसी रहेगा इंसान, नींद ज्यादा आएगी उसको, हाथ पैर में ताकत नहीं रहेगी और सोएगा ज्यादा, नींद ज्यादा आएगी। और सौ साल की उम्र, तो यही है कि ग्रह जब धीरे चलेगा तो फिर वो सौ साल की उम्र देगा ना, क्योंकि स्लो चलने वाला ग्रह तो अपने आप से काम करेगा, इसलिए तो शनि देते हैं सौ साल की उम्र। राहु चार साल अपनी रश्मियां देते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैंने उम्र नहीं लगी, अभी बताता हूं। केतु इकतालीस साल अपनी रश्मियां प्रदान करते हैं, किरणें देते हैं और उम्र नहीं देते हैं। अब मैंने यहाँ राहु और केतु दोनों के लिए कॉमन पॉइंट लिखा है, वो समझिए। ये दोनों ग्रह उम्र को बढ़ाने और घटाने का काम करते हैं, शुभ और अशुभ होकर। समझ ही गए होंगे आप लाइन से।
मतलब क्या है कि जिस भी ग्रह के साथ बैठेंगे तो कुंडली में जैसा भी बैठ रहे हैं और जैसा भी इनका रिजल्ट हम निकाल रहे हैं कि ये राहु और केतु शुभ है या अशुभ है, तो वो वैसा प्रभाव देंगे। शुभ हैं तो जिस ग्रह के साथ बैठ रहे हैं उस ग्रह की उम्र थोड़ी बढ़ा देंगे अपना पावर देके। उच्च के हो गए तो बहुत ज्यादा बढ़ा देंगे, और अगर अशुभ हो गए तो घटा देंगे, नीच के हो गए तो और ज्यादा घटा देंगे। अब आप कहेंगे कि घटाएंगे तो कितनी और बढ़ाएंगे तो कितनी, तो देखिए राहु केतु छाया ग्रह है, हमारी पहुंच से बहुत दूर है, बहुत ही कम इन पे शोध हो पाए हैं क्योंकि दिखाई नहीं देते हैं, इसलिए इनका कोई फिक्स अनुमान पता नहीं चला है। कई फैक्ट्स में, बहुत सारी फैक्ट्स में तो ज्योतिष में वैज्ञानिकों ने भी खोज कर ली है, ज्योतिष ने भी खोज कर ली है कि राहु और केतु नीच के होंगे तो ऐसा प्रभाव रहेगा, आत्महत्या करा देंगे, पागल करा देंगे, उच्च के होंगे तो लॉटरी दे देंगे, लॉटरी लगा देंगे। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे ऐसे हमने अनुमान लगा लिए हैं, ज्योतिषियों ने लगा लिए हैं, वैज्ञानिकों ने लगा लिए हैं, खगोल शास्त्रियों ने लगा लिए हैं। लेकिन यहाँ पे अब ये देखिए कुछ चीजें छूट गई हैं, वही मैं आपको कहना चाह रहा हूँ, कुछ पॉइंट अभी भी छूट गए हैं राहु केतु के। खोज निरंतर जारी है, प्रैक्टिकल होना निरंतर जारी है, जैसे जैसे पता चलते जाएगा आपके सामने हम लाते जाएंगे। अब कितनी उम्र बढ़ाते हैं या घटाते हैं, अभी तो कोई हमारे पास ऐसा डेटा है नहीं, ऐसा कोई रिकॉर्ड है नहीं संख्या का जिसमें कि हम बता सके। आप अभी बस ये मान लीजिए कि घटाते हैं और बढ़ाते हैं, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ पे मैंने एक लाइन लिखी है, क्या होती है रश्मि आयु। अब मैं आपको समझाता हूं ये काम कैसे करती है और होती क्या है। तो देखिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ग्रहों के रश्मियों का मतलब है कि कौन सा ग्रह हमें कितने समय, वर्ष मैंने कोष्टक में लिखा हुआ है, मैं अपनी रश्मि या मतलब कि ऊर्जा दे सकता है, ऊर्जा एनर्जी दे सकता है। एनर्जी वो जिससे हम सुबह उठेंगे, रात को सोएंगे, दिन भर काम करेंगे, अपना व्यवसाय करेंगे, नौकरी करेंगे, तो एनर्जी हमारे हाथ पैर में होना चाहिए जिससे हम काम करेंगे। अगर एनर्जी आपके शरीर से निकाल ली जाए या ब्लड पूरा निकाल लिया जाए तो आपका शरीर निढल हो जाएगा, आप बेहोश हो जाएंगे, गिर पड़ेंगे, आप नहीं कर सकते काम, आप बेहोश हो जाएंगे बहुत बुरी तरीके से, फिर होश में नहीं आएंगे। एनर्जी और खून अगर शरीर से निकाल लिया जाए, बाकी कुछ भी नहीं निकाला तो, तो स्टेमिना जिसको बोलते हैं वो एनर्जी होती है, ठीक है, तो ऊर्जा दे सकता है। वह आयु निर्धारण का मतलब है कि कुंडली में एक ग्रह ऐसा जरूर होता है जो कि जातक की आयु को निर्धारित करता है कि कौन सा जातक कितने वर्ष तक जीवित रहेगा। समझिए, कौन सा जातक कितना जीवन जिएगा। लेकिन अन्य आठ ग्रह भी कुंडली में होने के कारण उस एक ग्रह को निश्चित कर पाना मुश्किल हो जाता है।
क्या लिखा है मैंने? आठ ग्रह भी होते हैं कुंडली में। एक आपका जीवन चलाएगा मतलब उम्र बढ़ाने वाला होगा जिससे हम उम्र पता करेंगे, या घटाने वाला होगा जिससे हम देखेंगे कि कौन सा उम्र घटा रहा, कौन सा मारने वाला घर, ग्रह ग्रह है आपका। मतलब कि यहाँ सीधी सीधी सी चीज आप समझ लीजिए कि कौन सा मारक ग्रह है जो आपकी मृत्यु का कारण बनेगा, या कौन सा आपका जीवन अच्छे से हँसी खुशी खेलते हुए चलाता रहेगा। लेकिन आठ ग्रह और भी आ जाते हैं कुंडली में, तो वो एक ग्रह को निकालना बहुत ही कठिन होता है ज्योतिष में। अधिकतर कुंडली में वो नहीं निकल पाता है, मिक्सअप हो जाता है, छुप जाता है, लेकिन किसी किसी में निकल जाता है, ये कहना चाह रहा हूं मैं। तो मैंने यही लिखा है कि आठ ग्रह होने के कारण मुश्किल हो जाता है निश्चित कर पाना, लेकिन किसी किसी कुंडली में जिसमें कि ज्यादा दोष नहीं होते हैं, राजयोग होते हैं, उनमें यह आसानी से पता लग जाता है कि कौन सा ग्रह उम्र बढ़ाने अथवा घटाने का कार्य कर रहा है। कभी-कभी एक से ज्यादा ग्रह भी उम्र बढ़ाते और घटाते हैं क्योंकि वह शुभ हो, बढ़ाते हैं क्योंकि वह शुभ होते हैं, और कभी-कभी एक से ज्यादा ग्रह उम्र को घटाते हैं क्योंकि वह अशुभ होते हैं। समझ ही गए होंगे, बहुत ही सरलता से मैंने यह समझा दिया है आपको। शुभ होगा तो बढ़ाएगा और अशुभ होगा तो घटाएगा। जिस कुंडली में दोष ज्यादा होते हैं उसमें बहुत ही पॉसिबिलिटी बन जाती है कि वो ग्रह हमारे सामने आ जाएगा जो उम्र को घटाएगा, क्योंकि दोष बना रहा है ना, तो दोष अच्छी चीज नहीं होती है, तो उम्र घटेगी। और यहाँ पे एक ग्रह ऐसा होता है कि जो दोष बनाता है, तो बनाने वाले में जो दोष बनाता है तो वही हमारा अशुभ ग्रह हो गया। और एक राजयोग, जिस कुंडली में राजयोग ज्यादा होते हैं उस कुंडली में दोष और हमारे राजयोग में उम्र बढ़ाने वाले ग्रह आ जाते हैं, वो उम्र बढ़ाते हैं, तो ऐसा होता है। समझ गए आप अच्छी तरीके से, सरलता से। तो यही था आज का हमारा विषय। उम्मीद करता हूँ आसानी से समझा दिया होगा। नहीं समझ में आए कमेंट बॉक्स में लिखिए, व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, आपके वहां पे समझा दूंगा जो भी आपके इसके बाद के प्रश्न रहेंगे, लिखिएगा जरूर। और अभी तक मैंने जितनी भी वीडियोस अपलोड की है, थोड़ा सा रिस्पॉन्स जो है वो स्लो आ रहा है क्योंकि उस पर व्यूज़ नहीं मिल पा रहे हैं, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि आगे मुझे जाके व्यू मिलेंगे उस पर और मेरा जो चैनल है ये भी ग्रो करेगा। बस आपसे ये रिक्वेस्ट है कि वीडियो को, वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिए। जैसे जैसे आप लाइक करेंगे वो यूट्यूब वीडियो को स्प्लिट करना शुरू कर देगा, अलग-अलग जगहों पे भेजना शुरू कर देगा, मेरी वीडियो रैंक होने लग जाएगी और सभी को देखने को मिलेगी। और ये जो जानकारी है ये सभी तक पहुंचेगी, बिल्कुल सही जानकारी, और उनका भी ज्ञान बढ़ेगा आपके साथ। तो आप भी शेयर कीजिए, आपके जितने व्हाट्सएप के कॉन्टैक्ट है, व्हाट्सएप के जो आपके जो ग्रुप्स है, फेसबुक के ग्रुप्स हैं, उन पर शेयर कीजिए। और चैनल को पहली बार आ गए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कीजिए। पार्ट वन से देखना स्टार्ट कीजिए, ये पार्ट बहुत आगे तक आ गए हैं हम। ज्योतिष कैसे सीखे की पूरी सीरीज चल रही है, तो इसमें हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank you. Om Sai Ram, जय माता दी।
अगर आप भी अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं या दिखाना चाहते हैं और ओरिजिनल राशि रत्न और रुद्राक्ष खरीदना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।